जुतिस सचार जी कल से फरवरी महिने का अंतिम सब्ता शुरू हने वाला है तो फरवरी महिने के अंतिम सब्ता में किन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है हर हर महारे जैवावा विद्दिनाथ हरवरी महां का अंतिम सब्ता प्रार्म होने वाला है और इसमें बारा रासीों का फल इस प्रकार से है मेस रासी वालों का यह सप्ता सुभ रहने वाला है घर में सांती का माहौल बना रहेगा और भूमी भवन खरिदने का भी योग बन रहा है इसलिए जदी चाहें तो भूमी भवन वाहन इत्यादी खरिद सकते हैं बिसव रासी वालों का या सब्ताह नकारात्मक रहने वाला है, मौस्मी बिमारी से परिसानी बढ़ सकती है, तबियत खराप हो सकता है, आपको पेट सम्मंधी बिमारी भी सता सकता है मित्रुन रासी वालों का यह सब्ता सुभर हने वाला है कोट का चहरी के मामलों में सखलता मिलेगी यह सब्ता आपका भोत अच्छा रहेगा करक रासी वालों का यह सब्ता कुछ उतार चड़ाव के साथ यानि नकारात्मक उर्जा से ही यह सप्ताह आपका शुरू होगा आप खर्च पर कंट्रोल करें नहीं तो फिजूल खर्ची आपका बढ़ सकता है सिंग रासी वालों का यह सप्ताह सुभ रहने वाला है व्यावसाय में आर्थिक लाव का योग बन रहा है आपका व्यापार में बढ़ोत्री होगी सभी कार्ज आपके पूरे होंगे कन्यारासि वालों का यह सप्ता उतार चड़्हाव रहेगा, आपका यह सप्ता धन सम्मंधी ब्यौसाय सम्मंधी दिक्कते आ सकती हैं, उसका सामना करना पड़ेगा, आपका कोई भी कार्ज हडवडी में करने से आपका काम भिगड सकता है, इसलिए सोज समझ कर कार्ज करें तुला रासी वालों का यह सपता बहुत अच्छा रहने वाला है आए के नए स्रोत बनेंगे सोचे हुए सभी कार्ज पुरुन होंगे ब्रिस्चिक रासी वालों का यह सपता नकारात्मक भरा रहने वाला है विरोधियों से सामना करना पड़ रहेगा आपका र मिरोधी से चुनवति पुर्वारता पारप उससे उनाबहे रहें भशाफ कम निचार होुए , बिध्डास्थ का योग भी वाला है आप सावधानी बरते हैं मकर रासी वालों का सुभ रहने वाला है ब्यवसाय में लाब होगा छात्रों को पढ़ाई में मन लगेगा और जदी एक परिक्षा दिये हैं तो आपको सफलता मिलेगी अच्छा सप्ता रहेगा कुमरासी वालों का यह सप्ता नकार आत्म भरा रहने वाला है कोई कार्ज पूरा नो होने के कारण आपका मन जो है उछड़शिडा रहेगा मन को शांती बनाए रखें सांत रखें यह सप्ता आपका बल्कुल अच्छा नहीं है क्योंकि यह सप्ता आपका जो है चुनोती आप बरकरार बनाए रखें मीन रासी वालों का यह सप्ता बहुत अच्छा रहने वाला है आपका नौकरी में प्रमोसन होने का यूग है ब्योसा आपका अच्छा चलेगा सभी समस्याएं यह सप्ता हमें दूर होगी आप भोलेनात का कृपा आपके ऊपर बनेगा